बरौनी जंक्शन बिहार के प्रमुख जंक्शनों में से, स्टेशनों में से एक प्रमुख स्टेशन है। बरौनी जंक्शन पूर्वोत्तर को बिहार से रेल मार्ग द्वारा जोड़ने का कार्य करती है और बरौनी स्टेशन जब यात्री रात में पहुंचते हैं तो उनको जिज्ञासा होता है कि जो जिनको पश्चिम की ओर सफ़र करना है, खास करके भाया बछवाड़ा, Mohiuddin Nagar, शाहपुर पटोरी, हाजीपुर होते हुए जिनको पटना का यात्रा करना होता है, उनके लिए जिज्ञासा का विषय होता है। जिनको अपनों से मिलना है या जिनको घर तक पहुंचना है, उनको जो कोताहल होता है कि आखिर बरौनी से कौन सी ऐसी ट्रेन है कि अर्ली मॉर्निंग भाया शाहपुर पटोरी होते हुए ये पटना से जोड़ने का कार्य करती है। तो इन्हीं यात्रियों के सुविधा के लिए भारतीय रेलवे ने एक पैसेंजर ट्रेन चलाया है, जो ऐसा कहें कि भाया Mohiuddin Nagar होते हुए ये सबसे पहली ट्रेन है कि पटना को ये जाती है। तो ये ट्रेन जो पैसेंजर है बरौनी से जो खुलती है, ये चार बजकर तीस मिनट पर सुबह में बरौनी जंक्शन से ये खुलती है। फिर इसका अगला जो स्टॉपेज होता है चार बजकर सैंतीस मिनट पर ये बरौनी फ्लैग पहुंचती है और चार अड़तीस में वहां से फिर प्रस्थान कर जाती है। फिर ये चार चौवालीस में ये तेघरा पहुंचती है और तेघरा चार पैंतालीस में फिर वहां से प्रस्थान कर जाती है। फिर चार बजकर तिरपन मिनट पर ये बछवाड़ा जंक्शन पहुंचती है और बछवाड़ा से ये फिर चार बजकर पचपन मिनट पर अगले स्टेशन के लिए प्रस्थान कर जाती है। मैं आपको बता दूं कि बछवाड़ा स्टेशन भी इस रेलखंड पर एक महत्वपूर्ण स्टेशन है। बछवाड़ा से एक जो लाइन जाती है दलसिंहसराय होते हुए समस्तीपुर की ओर जाती है और एक पश्चिम की ओर जो Mohiuddin Nagar होते हुए ये हाजीपुर की ओर जाती है। तो फिर बछवाड़ा के बाद इस ट्रेन का जो अगला स्टॉपेज होता है, ये स्टॉपेज होता है फतेहा। फतेहा हॉल्ट ये चार बजकर उनसठ मिनट पर ये पहुंचती है और पाँच बजे फिर प्रस्थान करती है। पाँच बजकर चार चार मिनट पर ये शेरपुर ढेपरा पहुंचती है और पाँच ये पाँच बजकर चार मिनट पर शेरपुर ढेपरा पहुंचती है और पाँच बजकर पाँच मिनट पर फिर अगले स्टेशन के लिए प्रस्थान करती है। पाँच बजकर दस मिनट पर ये विद्यापति नगर धाम पहुंचती है और पाँच सत्रह में फिर वहां से प्रस्थान करती है। ये हरपुर बोछा पाँच बजकर सत्रह मिनट पर पहुंचती है और पाँच बजकर अठारह मिनट पर फिर ये वहां से प्रस्थान कर जाती है। फिर अगला स्टेशन इसका होता है Mohiuddin Nagar. Mohiuddin Nagar ये पाँच बजकर सैंतालीस मिनट पर पहुंचती है सुबह में और पाँच अड़तालीस में फिर वहां से प्रस्थान कर जाती है। फिर पाँच संतावन में ये नंदनी लगुनिया पहुंचती है और पाँच अंठावन में वहां से प्रस्थान करती है। फिर ये छः बजकर चार मिनट पर ये शाहपुर पटोरी पहुंचती है और छः बजकर छः मिनट पर फिर ये अगले स्टेशन के लिए प्रस्थान करती है। छः बजकर तेरह मिनट पर ये वासुदेवपुर चंडेल पहुँचती है और छः बजकर चौदह मिनट पर फिर वहाँ से प्रस्थान कर जाती है। फिर ये छः बजकर बीस मिनट पर महनार रोड पहुँचती है और छः इक्कीस में फिर वहाँ से प्रस्थान कर जाती है। छः बजकर सत्ताईस मिनट पर ये सहदई बुजुर्ग पहुँचती है और छः अट्ठाईस में फिर वहाँ से प्रस्थान करती है। ये फिर छः बजकर चौंतीस मिनट पर ये देसरी पहुंचती है और छः पैंतीस में फिर वहां से प्रस्थान करती है। छः उनचालीस में ये ग्राम खरिका हॉल्ट पहुंचती है और छः चालीस में फिर वहां से प्रस्थान करती है। फिर ये चक सिकंदर पहुंचती है छः पैंतालीस में, छः छियालीस में फिर वहां से प्रस्थान करती है। छः बजकर उनसठ मिनट पर ये अक्षय बटराई नगर, जिसको पहले विद्युतपुर भी कहते थे, पहुंचती है और सात बजे फिर वहां से प्रस्थान करती है। फिर ये चकमकरंद ये पहुंचती है सात बजकर सोलह मिनट पर और सात सत्रह में वहां से प्रस्थान करती है। फिर इसका अगला स्टॉपेज होता है हाजीपुर, सात बजकर पैंतीस मिनट पर पहुंचती है और सात चालीस में हाजीपुर से ये फिर प्रस्थान करती है। बता दें कि हाजीपुर से एक और उत्तर पूरब की दिशा में एक लाइन जाती है जो मुजफ्फरपुर की ओर जाती है और हाजीपुर से जो इसका इस ट्रेन का अगला स्टॉपेज है सोनपुर, सात बजकर पचास मिनट पर ये सुबह में पहुंचती है और सात बजकर पचपन मिनट पर ये खुल जाती है। जिनको छपरा सारण की ओर, सिवान की ओर या बलिया की ओर जाना है, कृपया सोनपुर में आप ट्रेन को चेंज कर लेंगे। फिर ये पहलेजा घाट आठ अट्ठाईस में पहुंचती है और आठ बजकर तीस मिनट पर फिर वहाँ से प्रस्थान करती है। पहलेजा घाट के बाद गंगा नदी बहती है। गंगा नदी ऐसा कहें कि उत्तर बिहार की ओर इस तरफ पहलेजा घाट की तरफ उत्तर बिहार है और उस तरफ पटना जिला है जो जिसको दक्षिण बिहार का हिस्सा कहते हैं। तो फिर ये ट्रेन दीघा हॉल्ट आठ बजकर इक्यावन मिनट पर पहुंचती है और आठ बावन में फिर वहां से प्रस्थान करती है। फिर ये आठ पचपन में पाटलिपुत्रा जंक्शन पहुंचती है और नौ बजे फिर वहां से प्रस्थान करती है। जिनको मुंबई जाने के लिए सुपरफास्ट ट्रेन पकड़ना हो, ये ट्रेन उनके लिए अति उत्तम ट्रेन है। फिर ये फुलवारी शरीफ नौ पंद्रह में पहुंचती है और नौ बजकर सोलह मिनट पर ये फिर वहाँ से प्रस्थान कर जाती है। नौ इक्कीस में ये सचिवालय हॉल्ट पहुंचती है और नौ बाईस में फिर वहाँ से प्रस्थान कर जाती है। अगला स्टॉपेज पटना जंक्शन होता है जो नौ बजकर पचास मिनट पर पहुंचती है और ये स्टॉपेज इस ट्रेन का अंतिम स्टेशन होता है। तो इस प्रकार से ये ट्रेन उत्तर बिहार को दक्षिण बिहार से अर्ली मॉर्निंग जोड़ने का कार्य करती है और बरौनी से ये ट्रेन चलती है Barauni Patna MEMU special train के नाम से। और ये सबसे पहले सुबह की ट्रेन है जो भाया बछवाड़ा Mohiuddin Nagar हाजीपुर होते हुए ये पटना को बिहार, उत्तर बिहार से बरौनी को जोड़ने का कार्य करती है। तो ऐसे यात्री जो रात में बरौनी स्टेशन पहुंचते हैं, जिनको जिज्ञासा रहता है जानने का कि आखिर बरौनी से सबसे पहली कौन सी ऐसी पैसेंजर ट्रेन है जो Mohiuddin Nagar होते हुए हाजीपुर और पटना की ओर जाती है, तो इसका निश्चित ही जवाब है ये Barauni Patna MEMU special train है। इसका zero double three seven nine train number है। इसमें पैसेंजर का किराया लगता है और ये ट्रेन सुबह में चार बजकर तीस मिनट पर ये प्रस्थान करती है। रेलवे अपने सुविधा के अनुसार टाइम टेबल में परिवर्तन करते रहती है, लेकिन फिर भी अभी जो इसका रेलवे के नेटवर्क में जो अभी सिस्टम बता रहा है, ये चार बजकर तीस मिनट पर बरौनी से ये ट्रेन खुलती है और ये इस रेलखंड का खास करके बरौनी से पटना को जोड़ने के लिए इस रेलखंड का बहुत ही महत्वपूर्ण ट्रेन है, जिनको पटना जाना होता है बीमारी का इलाज कराने के लिए या जिनको कोर्ट जाना है या जिनको सर्विस के मामले में नौकरी करने पटना जाना है, ये ट्रेन मैं समझता हूँ टाइमली जाती है और उनके लिए बहुत ही अच्छा ट्रेन है। तो ऐसे यात्री जिनका जो जिज्ञासा होगा कि आखिर इसका टाइम टेबल कब है, मैं समझता हूँ उनका जिज्ञासा ज़रूर इस वीडियो के माध्यम से दूर हो जाएगा। तो ये बात जो जानने की फिर से मैं आपको याद दिला दूँ, ये ट्रेन जो मॉर्निंग में ये बरौनी पटना मेमो जो खुलती है, ये चार बजकर तीस मिनट पर बरौनी से खुलती है और फिर ये अगले यानी अंतिम स्टेशन इसका पटना जंक्शन है। तो मैं यात्रियों से आशा और उम्मीद करता हूँ कि आप इस ट्रेन का ज़रूर लाभ उठाएंगे और चार बजकर तीस मिनट में ये बरौनी में ये ट्रेन बरौनी से खुलती है, इसका लाभ उठाकर आप का जो जिज्ञासा है अपनों से मिलने का, आप ज़रूर मिलेंगे। और आप जो कई महीनों के बाद, कई सप्ताहों के बाद, कई वर्षों के बाद अपने घर आते हैं, बिहार आते हैं, उस माटी को आप ज़रूर धन्यवाद बोलेंगे जहां आपका जन्म हुआ। तो मैं आपको जो भी ये चैनल देखेंगे उनको ये चैनल देखने के लिए धन्यवाद दूंगा और ये भी कहूँगा कि आप कृपया आप जो ट्रेन जो ट्रेन है इसका आप ज़रूर लाभ उठाएं, चूँकि ये टाइमली ट्रेन होती है। ये चैनल आपको देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।